आज इस वीडियो में हम फिनॉल की next chemical reaction Gattermann synthesis के बारे में पढ़ेंगे। ये जो रिएक्शन होती है, इस रिएक्शन का यूज़ जो फिनॉलिक एल्डिहाइड होते हैं उनके सिंथेसिस में भी किया जाता है। इस रिएक्शन में जो फिनॉल होता है, फिनॉल की रिएक्शन जब एच सी एन तथा एच सी एल के मिक्सचर के साथ एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड के प्रेजेंस में जब करवाई जाती है तब एल्डिमीन प्रोडक्ट बनता है। वो जो एल्डिमीन प्रोडक्ट होता है उसका जब हाइड्रोलिसिस करवाया जाता है, उसकी वाटर के साथ जब रिएक्शन करवाई जाती है तब जाके पैरा हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड का फॉर्मेशन होता है। ये जो फिनॉल होता है ये H C N H C L के साथ रिएक्शन करके इसकी जो पैरा पोजीशन होती है ये एक्टिवेट हो जाती है। तब इस पैरा पोजीशन पर जो सी एच ओ जो एल्डिहाइड ग्रुप है वो आकर जुड़ जाता है। इस टाइप से फिनॉल से पैरा हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड का फॉर्मेशन होता है। आगे हम इसके मैकेनिज्म पढ़ेंगे, उसमें देखेंगे कि किस टाइप से H C N, H C N, H C L किस टाइप से रिएक्शन करते हैं और सी एच ओ ग्रुप का एडिशन किस टाइप से होता है। हम इसके मैकेनिज्म देखेंगे। मैकेनिज्म में सबसे पहले जो एच सी एल होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, वो ब्रेकडाउन होता है एच प्लस और सी एल माइनस में। यहाँ पर जो H plus बना है ये आगे रिएक्ट करता है एच सी एन के साथ, हाइड्रोजन साइनाइड के साथ। जो H plus है वो रिएक्ट करता है। तो जो ये H plus है, यहाँ पर जो नाइट्रोजन होता है उसके लोन पेयर के साथ यहाँ पर ये बॉन्डिंग बना लेता है। तो यहाँ पर जो लोन पेयर का एक इलेक्ट्रॉन है उसके साथ जुड़ जाता है हाइड्रोजन, और यहाँ पर नाइट्रोजन के ऊपर एक पॉजिटिव साइन आ जाता है। इसका मीनिंग होता है यहाँ पर अभी वैलेंसी, एक वैलेंसी खाली है। ये जो ये कंपाउंड होता है ये इस टाइप से रिजोनेंस हाइब्रिड भी हो सकता है। इसमें जो ये ट्रिपल बॉन्ड है उसमें से एक बॉन्ड ब्रेक हो जाता है, इन दोनों के पास वैलेंसी आ जाती है, तो फिर से यहाँ पर जो ये नाइट्रोजन इसके लोन पेयर फिर से आ जाता है और ये जो पॉजिटिव साइन है ये कार्बन के ऊपर आ जाता है। तो ये वाला कंपाउंड भी हो सकता है या फिर ये भी हो सकता है। अब जो यहाँ पर ये जो कंपाउंड बना है, ये यहाँ पर जो क्लोरीन था, ये क्लोरीन इस कंपाउंड के साथ रिएक्ट करता है, इसके साथ जुड़ता है, तो इसका जो कार्बन है जिसके ऊपर पॉजिटिव साइन है, जिसके पास वैलेंसी है, ये जो क्लोरीन रहता है इसके साथ जुड़कर यहाँ पर फॉर्मेल्डी फॉर्म इम्यूनोक्लोराइड का फॉर्मेशन करता है। अब आगे ये जो फॉर्मेल्डी इम्यूनोक्लोराइड बना है इससे रिएक्ट करता है एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड। जो एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड होता है उसका ऑक्टेट इनकम्प्लीट होता है, मीन्स ये जो एल्यूमिनियम है इसके साथ तीन सी एल जुड़े होते हैं। तीन सी एल में यहाँ पर इसके पास टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन होता है, मीन्स इसका जो ऑक्टेट है वो इनकम्प्लीट होता है। तो ये जो एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड है ये लेविस एसिड की तरह कार्य करता है, मीन्स ये अपने इलेक्ट्रॉन्स की कमी को पूरा करने के लिए किसी से इलेक्ट्रॉन्स को लेता है, इसलिए ये लेविस एसिड की तरह कार्य करता है। अब जो यहाँ पर फॉर्मेल्डी इमिनोक्लोराइड बना है वो उससे ये जो एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड है, जो कैटलिस्ट है, वो इसके साथ रिएक्शन करता है। तो यहाँ का जो क्लोरीन होता है ये जो एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड है, इसके क्लोरीन को अपने साथ ऐड कर लेता है, जोड़ लेता है, क्योंकि इसके पास इलेक्ट्रॉन्स की कमी होती है। तो यहाँ पर ये जो क्लोरीन है, अपने इलेक्ट्रॉन्स को अपने साथ लेकर A L C L four के फॉर्म में बाहर निकल जाता है, एल्यूमिनियम टेट्राक्लोराइड के फॉर्म में। और जहाँ जैसे ही ये क्लोरीन यहाँ से अपने इलेक्ट्रॉन अपने साथ लेकर निकलता है तो ये जो कार्बन है इसके ऊपर फिर से पॉजिटिव साइन आ जाता है, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन अपने साथ लेकर निकला है। तो यहाँ पर इस टाइप से कार्बोकेटायन का फॉर्मेशन होता है और यहाँ पर एल्यूमिनियम टेट्राक्लोराइड बन जाता है। अब जो ये कार्बोकेटायन बना है, ये जो फिनॉल है, फिनॉल से पहले जो एल्यूमिनियम टेट्राक्लोराइड है वो रिएक्ट करता है। और ये जो एल्यूमिनियम टेट्राक्लोराइड है जिसके पास एक्स्ट्रा Cl है, क्लोरीन है, ये जो यहाँ का क्लोरीन होता है और यहाँ का जो हाइड्रोजन होता है, ये क्लोरीन इस हाइड्रोजन को अपनी ओर अट्रैक्ट करता है और यहाँ पर ये HCl के फॉर्म में बाहर निकल जाता है। जैसे ही यहाँ से हाइड्रोजन निकलता है और यहाँ से Cl निकलता है, यहाँ का जो AlCl3 है, जो एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड है, वो इस ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बना के इसके साथ जुड़ जाता है। अब नेक्स्ट रिएक्शन में जो यहाँ पर कार्बोकेटायन बना था, ये इस कंपाउंड के साथ रिएक्ट करता है। अब यहाँ पर जो ऑक्सीजन है जिसके ऊपर यहाँ पर निगेटिव साइन होता है, ये जो निगेटिव साइन है ये इस कार्बन के साथ बॉन्ड बना, बनाता है। ये जब बॉन्ड इसके साथ बॉन्ड बनाएगा यहाँ पर, तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स है, इस बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन्स है वो इधर शिफ्ट होंगे इस टाइप से, और ये जो इलेक्ट्रॉन है इधर शिफ्ट होंगे। मीन्स यहाँ का जो एक वैलेंसी है ये इस कार्बन के साथ वैलेंसी बनाएगा। तो जब यहाँ पर डबल बॉन्ड रहेगा तो इस बॉन्ड को ब्रेक होना पड़ेगा। जब ये बॉन्ड ब्रेक होगा तो यहाँ पर दोनों के पास वैलेंसी आएगी, इस वैलेंसी के साथ ये वैलेंसी यहाँ पर बन जाएगा डबल बॉन्ड। अब यहाँ पर इस कार्बन के पास एक इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर बॉन्ड है, तो ये बॉन्ड ब्रेक होगा, इन दोनों के पास वैलेंसी आएगी, ये दोनों यहाँ पर बना लेंगे डबल बॉन्ड, इस टाइप की स्ट्रक्चर बन जाएगी, यहाँ हो जाएगा डबल बॉन्ड और यहाँ पर रहेंगे सिंगल बॉन्ड। अब जो इसकी पैरा पोजीशन है ये एक्टिवेट हो जाती है क्योंकि यहाँ पर वैलेंसी होती है। अब ये जो कार्बोकेटायन है इसकी पैरा पोजीशन पर अटैक करता है, यहाँ पहले से एक हाइड्रोजन जुड़ा है और ये जो कार्बोकेटायन है इस वैलेंसी के साथ जुड़ जाता है, इस टाइप से ये कंपाउंड बनता है। अब आगे ये जो बेंजीन रिंग है इसकी एरोमेटिसिटी अभी यहाँ पर नहीं है, मीन्स ये अनस्टेबल होता है। इसकी एरोमेटिसिटी फिर से लाने के लिए ये जो हाइड्रोजन होता है ये यहाँ से अपना बॉन्ड ब्रेक करता है। जैसे ये यहाँ से बॉन्ड ब्रेक करेगा इस कार्बन के पास वैलेंसी आ जाएगी। अब जैसे ही ये हाइड्रोजन यहाँ से निकलेगा तो ये जाएगा इस ऑक्सीजन के पास। अब जैसे ही यहाँ पर ऑक्सीजन इसके साथ जुड़ जाएगा, हाइड्रोजन इसके ऑक्सीजन के साथ जुड़ जाएगा, तो यहाँ पर जो डबल बॉन्ड था फिर से उसमें से एक बॉन्ड ब्रेक होगा। जैसे ही बॉन्ड ब्रेक होगा यहाँ पर वैलेंसी आ जाएगी, इससे जुड़ जाएगा हाइड्रोजन, यहाँ पर फिर से आ जाएगी वैलेंसी, मीन्स यहाँ पर भी वैलेंसी है, यहाँ पर भी वैलेंसी है। तो फिर से ये जो बेंजीन रिंग है इसकी जो एरोमेटिसिटी है, अल्टरनेट डबल बॉन्ड है, वो फिर से आ जाता है और यहाँ पर जुड़ जाता है OH और यहाँ पर होता है C H double bond N H, means para hydroxy benzaldimine का फॉर्मेशन होता है। ये जो पैरा हाइड्रोक्सी बेंजाल्डिमीन है इसका आगे हाइड्रोलिसिस होता है, वाटर मॉलिक्यूल के साथ रिएक्शन होती है।
आगे जो वहाँ पर जो पैराहाइड्रोक्सी बेंजल्डीमीन बना था उसका हाइड्रोलिसिस होता है, वाटर मॉलिक्यूल के साथ रिएक्शन होती है, तब वहाँ पर जो उस कंपाउंड में जो C H double bond N H था और यहाँ पर आता है वाटर मॉलिक्यूल के साथ रिएक्शन होती है, तो जो ये एन एच होता है ये यहाँ से बॉन्ड ब्रेकिंग करता है। जैसे ही यहाँ से एन एच बॉन्ड ब्रेकिंग करेगा, यहाँ डबल बॉन्ड रहेंगे, दोनों बॉन्ड ब्रेक होंगे तो इस कार्बन के पास दो वैलेंसी आएगी। अब जो H2O से जो रिएक्शन करवा रहे हैं उसमें होता है H, यहाँ पर होता है O और यहाँ पर होता है H। तो जो इसका ऑक्सीजन है ये भी ये दोनों बॉन्ड ब्रेक करता है और यहाँ से निकलता है ऑक्सीजन। जब ऑक्सीजन यहाँ से निकलेगा तो इसके पास भी दो वैलेंसी रहेगी क्योंकि यहाँ से दो हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक करके बाहर निकलेंगे। ये जो ऑक्सीजन रहेगा ये जुड़ जाएगा इस कार्बन के साथ, यहाँ पर डबल बॉन्ड ओ हो जाएगा और यहाँ से निकलेंगे दो हाइड्रोजन। ये जो दो हाइड्रोजन निकलेंगे ये बॉन्ड बनाएंगे इस नाइट्रोजन के साथ। तो यहाँ पर नाइट्रोजन के पास भी दो वैलेंसी थी तो इसके साथ जुड़ जाएंगे दो हाइड्रोजन, तो यहाँ निकल जाएगा एन एच थ्री और यहाँ पर जो कार्बन के पास डबल बॉन्ड के ब्रेक होने से जो वैलेंसी आई थी उससे जुड़ गया है ऑक्सीजन, तो यहाँ पर हो जाएगा सी एच ओ। इस टाइप से बन जाएगा पैरा हाइड्रोक्सी बेंजल बेंजल्डिहाइड और अमोनिया मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएगा।